नमस्कार दोस्तों दोस्तों जब सपोर्ट और रेजिस्टेंस या आप सप्लाई डिमांड के हम लेवल्स बनाते हैं तो हम वही सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाते हैं जो जहां से मार्केट एक तेजी से शूटअप करता है, ठीक है। यहां से मार्केट एकदम तेजी से ऊपर की तरफ गया था तो हम यही सपोर्ट बना के रखते हैं। लेकिन आप देखोगे कि मार्केट ना यहाँ से भी रिजेक्शन लिया, आप देखोगे यहाँ पे मार्केट यहाँ से भी एक रिजेक्शन लिया है और यहाँ से भी एक रिजेक्शन लिया है और यहाँ से भी एक रिजेक्शन लिया, बल्कि आपके लिए यहाँ पर कोई भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस नहीं होगी, ठीक है। आपको यहाँ पर कोई भी लेवल नहीं दिख रहा होगा कि ये सब रिटेस्ट के लेवल भी यहाँ पर है और यहाँ पर कोई भी लेवल नहीं है, फिर भी मार्केट यहाँ से इतनी डिमांड क्यों क्रिएट हुई है यहाँ से? क्योंकि जो ये ले, ये पूरी जो लेग है ना, इसी के अंदर हिडन डिमांड छिपी हुई है, ठीक है। मतलब कि इस लेग के अंदर हिडन डिमांड है, इस लेग के अंदर डिमांड छुपी हुई है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जब मार्केट एक रैली करता है ना, इस तरीके से एक ये रैली आई हुई है, ये पूरी रैली है, ठीक है। इसके अंदर आपको जो मोटा माटी अगर मैं बताऊं, आपके लिए रेजिस्टेंस ये बनेगा, जो ये वाला रेजिस्टेंस है ना, लाइव मार्केट चल रहा है अभी तो, लेकिन इस रेजिस्टेंस के अलावा मार्केट में और कौन-कौन से इस लैग के अंदर और हिडन डिमांड कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। उस हिडन डिमांड को ढूंढना हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम इसके अंदर, क्योंकि हो सकता है कि मार्केट यहाँ से यहाँ से भी गिर जाए, जब मार्केट यहाँ पर आएगा इस जगह पे, यहाँ पे कि मार्केट यहाँ से जाके यहाँ से भी इस तरीके से गिर जाए, यहाँ पर वो एक डिमांड छिपी हुई रहेगी या एक सप्लाई छिपी हुई रहेगी, तो उस सप्लाई और डिमांड को ढूंढना हम सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो देखो दोस्तों, लेवल बनाने की और इसके पीछे का आप लॉजिक समझ लो, उसी के बाद में हम लाइव मार्केट में चल के समझेंगे इसको, ठीक है। तो देखो किस तरीके से, इसी का मैं आपको अप साइड का बता रहा हूँ, इसी का उल्टा आप डाउन साइड के लिए कर लेना। देखो मार्केट एक रैली करेगा ऊपर की तरफ, एकदम सपोर्ट से उठेगा और सपोर्ट से उठ के इस तरीके से ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब मार्केट में एक डिमांड क्रिएट होगी, क्योंकि जब मार्केट में बायर स्ट्रॉन्ग होगी तभी मार्केट यहाँ से ऊपर जा पाएगा। तो यहाँ से मार्केट ऊपर क्यों गया होगा? क्योंकि जब यहाँ पर कोई एक रेड कैंडल बनी होगी इस तरीके से, आपको यहाँ पर ये, ये एक रेड कैंडल समझ के चलना है कि ये एक रेड कैंडल है। मतलब कि अगर आप सबको पता होगा कि एक बायर के लिए एक सेलर बैठा हुआ है, ठीक है। मतलब अगर किसी को 100 क्वांटिटी बाय करनी है ना, तो उसके लिए 100 क्वांटिटी कोई सेल करने वाला भी बैठा होगा। तो यहाँ पर सब लोग जब सेल कर रहे होंगे तब यहाँ पर बड़े प्लेयर ने यहाँ पर बाय किया होगा। जब बड़े प्लेयर ने यहाँ पर बाय किया था, उसी के बाद में यहाँ पर मार्केट एकदम सूट करा था, ठीक है। अब जब सब लोग यहाँ पर बाय करेंगे तो उनके पास में कुछ क्वांटिटी, मार्केट एकदम तेजी से शूटअप करेगा तो वो अपनी क्वांटिटी ना हमेशा ऐसे पुल बैक्स में लेंगे, इन पुल बैक्स के अंदर लेंगे, क्योंकि अगर वो अगर बढ़ते हुए मार्केट में बड़े प्लेयर बाय कर लेंगे ना कि इस तरीके से मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, इस तरीके से। और अगर वो इस बढ़ते हुए मार्केट में अगर वो भी बाय कर लेंगे ना तो मार्केट इस तरीके से तेज़ी से शूट अप कर जाएगा, क्योंकि एक साथ उनकी हैवी क्वांटिटी लगेगी, तो उस वजह से मार्केट ऐसे धीरे धीरे चलता चलता इतने तेज़ी से चला जाएगा। अभी देखो ये जो ये हुआ ना, ये ये एक्सपायरी के कांड, ये इसी वजह से होते हैं ये कि छोटी छोटी कैंडल बन रही थी, जब उनकी क्वांटिटी लगी तो फिर इस तरीके से तेज़ी से यहाँ पर उनका जो एग्जिट हुआ है उस वजह से इतना तेज़ मार्केट शूटअप कर जाता है। तो उस वजह से ना वो ऐसे छोटे छोटे पुल बैक में लेते हैं। तो जब मार्केट इस तरीके से एक शूटअप करेगा, ठीक है, तो उसके बाद में एक जो बड़ी सी कैंडल बनी है ना, ये ये बड़ी सी कैंडल, उसी के अंदर एक और छोटी सी कैंडल बन जाएगी, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अपन इनसाइड कैंडल की और भी पार्ट्स हैं इसके, ठीक है। इनसाइड कैंडल कोई एक ही थ्योरी नहीं है, इसके बहुत सारे तरीके होते हैं इसको यूज करने के। तो ये वो वाला ही तरीका। तो मार्केट एक ऊपर की तरफ रैली करा, ठीक है। अब उसके बाद में बड़े प्लेयर को मान लो कि यहाँ पर सौ क्वान्टिटी बाय करनी थी, सौ क्वान्टिटी उनको बाय करनी थी, तो हो सकता है यहाँ पर उनको इतनी ज़्यादा सेलर नहीं मिले होंगे, तो उस वजह से उनकी थोड़ी बहुत क्वांटिटी मान लो कि दस या पंद्रह बची रही होगी, ठीक है। तो जब एक छोटा सा मार्केट एक रिट्रेसमेंट करेगा ना, एक थोड़ा सा बेस बनाएगा, ठीक है, उस बेस में ये लोग ले लेंगे, ठीक है। तो इनकी दस पंद्रह क्वांटिटी यहाँ पर भी लग जाएगी। अब मार्केट यहाँ से तेज़ी से गया और थोड़ा रुका, ठीक है, सबको दिख रहा है और अच्छी सी इनकी क्वांटिटी भी लग चुकी है। अब इसके बाद में मार्केट इसका ब्रेकआउट करना चाहिए, ठीक है, जो अपनी इनसाइड कैंडल बनी हुई है और जो उससे पिछली वाली जो मदर कैंडल है उसके ऊपर कैंडल क्लोज करनी चाहिए। ऊपर कैंडल क्लोज कर गई ये पूरी तरीके से, ठीक है। अब उसके बाद में बड़े प्लेयर की क्वांटिटी तो लग ही चुकी है, तो मार्केट इस तरीके से अब ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। लेकिन हम सबको पता है कि यहाँ पर उनकी क्वांटिटी लग चुकी है, इस लैग के अंदर उनकी पूरी क्वांटिटी लग चुकी है। तो अब ये लेवल इनसाइड कैंडल का लेवल बहुत ही खतरनाक तरीके से काम करेगा। मतलब अगर ये कैंडल जितनी ज़्यादा छोटी होगी ना, उतने ही अच्छे तरीके से ये लेवल काम करने वाला। तो जब भी मार्केट अब यहाँ पर आएगा तो हमें इस इनसाइड कैंडल को एक सपोर्ट की तरह इस तरीके से मार्क कर लेना। यहाँ पे ये सपोर्ट की तरह मैंने मार्क कर लिया, हमें पता है, ठीक है, एक प्रोबेबिलिटी है इसकी, प्रोबेबिलिटी के सत्तर से लेकर अस्सी प्रतिशत टाइम, ठीक है, मार्केट जब भी इस तरीके से यहाँ पर इस लेवल पर आएगा तो ऊपर जाएगा। हो सकता है तीस प्रतिशत टाइम मार्केट इस तरीके से नीचे भी चला जाएगा, तो हम उसके लिए स्टॉप लॉस रखेंगे और रिस्क रिवार्ड हमें वन इस टू टू का रखना है, ठीक है। तो जैसे ही कैंडल इसको टच करेगी, हमारी इस कैंडल को यहाँ पर टच करने के बाद में हम ट्रेड ले लेंगे और इसके लो का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो हमें टच करने पर लेना, ठीक है, ध्यान से सुन लो बात मेरी। अगर मार्केट इस तरीके से अप ट्रेंड में है तो टच करने पर लेना है, और अगर मार्केट इस तरीके से डाउन ट्रेंड में है तो यहाँ पर हमें कोई भी बुलिश पैटर्न हैमर कैंडल बनने के बाद में एक कैंडल नीचे की तरफ ऐसे क्लोज करेगी, फिर ऊपर की तरफ ऐसे वो पैटर्न बने, यानी मार्केट यहाँ पर आगे हमारा जो कैंडल वाला डब्लू पैटर्न है वो बन जाए, तो जो भी हमारा पैटर्न बनेगा उस पैटर्न को बनने के बाद में हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे और वन इस टू टू से कम हम रिस्क रिवार्ड नहीं लेंगे इसके अंदर, ठीक है। अगर इसकी प्रोबेबिलिटी पचास परसेंट भी रहेगी तब भी हम इसके अंदर प्रॉफिटेबल बने रहेंगे, ठीक है। तो price action ना इन सारी चीज़ों को मिक्स करने से बनता है। आप ये सोचो कि हाँ ये कैंडल सीख लिया मैं, ये मेरे पास और भी सेटअप बना हुआ है, मैं इसको क्यों यूज़ करूँ। देखो price action हम यूज़ कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें मिक्स में होनी चाहिए। जब सारी चीज़ें मिक्स में रहेगी ना तभी price action अच्छे से काम कर पाएगा, ठीक है। तो अब जब भी मार्केट यहाँ पर इस तरीके से आएगा तो हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे और मार्केट इस तरीके से एक पुल बैक देगा तो हम एग्जिट कर देंगे, जैसे हमें वन टू टू का रिस्क रिवार्ड मिलेगा, ठीक। अब देखो चार्ट पे चलो, यहाँ पे ये चार्ट थोड़ा बना बनाया है, लेकिन मैं अभी आपको यहाँ पर भी सिखा दूंगा, अगर कोई ऐसा पैटर्न बनेगा तो यहाँ पे भी, ठीक है। पहले तो यहाँ पे देखो, ये पूरी लेग बनी ऊपर की तरफ गई थी, यहाँ से एकदम शूट अप करी, ठीक है, और एक थोड़ा सा यहाँ पर बेस बन चुका है, ठीक है, एक इनसाइड कैंडल सी बन चुकी है, ठीक है। तो मतलब कि यहाँ पर जिन्होंने बाई नहीं किया था उन्होंने यहाँ पर बाई कर लिया। तो अब जब भी मार्केट यहाँ पर आएगा, इसको टच करेगा, तो हम यहाँ से ट्रेड लेंगे, यहाँ से मार्केट इस जगह पे, क्योंकि एक भी हाई लो के नीचे मार्केट क्लोज नहीं करा था, तो एक ट्रेड हमारा ये हो गया, ठीक है, और वन इस टू टू हमें यहाँ पे भी मिल चुका है। फिर उसके बाद में मार्केट दोबारा इसको टच करा तो एक ट्रेड हमारा ये बन गया, ठीक है। टाइम फ्रेम मैटर नहीं करता, टाइम फ्रेम आप कोई सा भी यूज कर सकते हो। इस लैग के अंदर है क्या कुछ, अगर हम देखें, अगर इस लैग के अंदर कोई है इनसाइड कैंडल, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे थी, ये देखो एक बनी है यहाँ से, यहाँ पे ग्रीन कैंडल सी एकदम इनसाइड कैंडल बनी है, तो यहाँ पे देखो मार्केट ने इसको टच करके यहाँ से नीचे गिरा भी है इसको यहाँ पे। और अपन देखते हैं यहाँ पे ये है कैंडल, लेकिन इनसाइड नहीं है, ये अलग कैंडल है, इसकी थ्योरी मैं आपको बाद में सिखाऊंगा। और कोई ऊपर की तरफ बनी हुई है आज की मार्केट में, आज के मार्केट में ऐसी कोई भी कैंडल अभी तक बनी हुई नहीं है, ठीक है। तो अब अपन थोड़ा टाइम फ्रेम को छोटा कर लेते हैं ताकि हम इस वाली लेग में हम देख सकें। यहाँ पे अगर अपन देखते हैं तो एक तो ये मिलती है हमें, ठीक है, छोटी पूरी इनसाइड तो नहीं है, ये भी नहीं है, लेकिन अपन इसको ले सकते हैं क्योंकि एक बेस बना है। और मैं इसको एक्सटेंड राइट कर देता हूँ ताकि आगे तक अपने को रहे पता। और कोई ये बनी थी साथ के साथ में फील हो गई थी, और इस लैग में कोई बनी है क्या, इस लैग में नहीं बनी है, ठीक है। यहाँ पर ये बनी थी, यहाँ पे आप देखोगे ये ये बनी थी, ठीक है ना, और ये यहाँ पे इसका भी काम पूरा हो चुका था, जो भी रिस्क रिवार्ड है यहाँ पे हमें मिल चुका था, है ना। और अपन देख लेते इसमें बनी है क्या, नहीं बनी भाई। इसमें बनी है क्या, पूरी लेग में नहीं बनी। इसमें बनी है क्या, नहीं, इसमें भी नहीं बनी। और इसमें बनी है क्या, नहीं, इसमें भी नहीं बनी। देखो ये कैंडल ऊपर है, फिर इसके बाद में पूरी रैली करी, ये कैंडल नहीं आई, इसके अंदर आ सकती थी लेकिन आई नहीं है, है ना। और अपन देखते हैं यहाँ पर बनी है क्या, नहीं। लाइव मार्केट में अपन ये आएंगे, ठीक है, अभी देख लेंगे लाइव मार्केट में भी कोई बनी हुई होगी तो। एक यहाँ पर बनी है, वही सेम सेटअप है, देखो एक छोटी सी कैंडल ये रही है ना, आपको दिख रही होगी ये वाली, देखो ये छोटी सी कैंडल, एक ये वाली है ना, दो बार इसको टेस्ट करा मार्केट, एक ये वाला अपना हो गया, एक बेस बना था रैली करने के बाद में। और अपन देख लेते हैं यहाँ पे ये बनी है, ठीक है, तो यहाँ पे मार्केट आया नहीं है, लेकिन जब भी मार्केट यहाँ पर आएगा इस जगह पे यहाँ पे, तो अपन ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन मार्केट अभी आया नहीं है तो कोई बात नहीं है, जब आएगा तब अपन देख लेंगे। और इस लैग में नहीं बनी है, यहाँ पर नहीं बनी है, यहाँ पर ये बनी थी और डायरेक्ट तोड़ा था, लेकिन एक बेस में नहीं बना। ऐसे कैसे ऊपर की तरफ रैली करा, इनसाइड के अंदर बनी, लेकिन ऐसे ऊपर की तरफ मार्केट नहीं गया था, तो ये वाली भी नहीं है अपनी। और अपन देख लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर भी कोई नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं है, ये बनी थी एक, ठीक है, रैली के बाद में ये वाली, ठीक है, और इस, इस कैंडल ने इसको पूरा कर भी दिया था। और ऐसे लाइव मार्केट में ऐसी कुछ बनी हुई नहीं है, ठीक है। अपन बैंक निफ्टी में देख लेते हैं, अगर कोई बनी हुई हो तो लाइव मार्केट के अंदर अपन उसको भी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी का है ना, वन मिनट का ही है ये, इस लाइव में कोई बनी हुई हो तो ये वाली बनी हुई है, ये देखो एक, एक रैली करी, उसके बाद में ये कैंडल थोड़ी इनसाइड सी बनी है, ठीक है, और ये इसी को टच करके गिर रही है। देखो यहाँ पर एक रैली आई, इनसाइड कैंडल बनी, और इनसाइड कैंडल बनने के बाद में ये इस तरीके से ये रैली कर रही है, है ना। और अपना वन इस टू टू का टारगेट होगा, ठीक है, स्टॉप लॉस हो जाए कोई और बात नहीं है। यहाँ पे अपना देखो स्टॉप लॉस है, ठीक है, बीस पॉइंट का और चालीस पॉइंट का टारगेट। स्टॉप लॉस हो जाए तो हमें स्टॉप लॉस ले लेना, लेकिन अपने रिस्क रिवार्ड से में ही रहना पड़ेगा, ठीक है। अगर वन इस टू वन मिलता है हमें यहाँ पे तो ट्रेड को हमें एग्जिट कर देना है। जो अगर अपने पास अगर दो लोट है ना तो एक लोट हमें यहाँ पर एग्जिट कर देना, ताकि अगर मार्केट दोबारा जाए तो हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं हो, है ना। तो यहाँ पर तो हमें वन इस टू वन नहीं मिला है, देखो आप देखोगे यहाँ पे सत्रह बीस पॉइंट नहीं हुए, सत्रह के ऊपर ही, अठारह के ऊपर ही था, तो बीस पॉइंट हुए नहीं है, तो वन इस टू वन हमें मिला नहीं है, है ना। लेकिन आप कंसेप्ट को समझो, एकदम रैली करी, एक इनसाइड कैंडल बनी और फिर से मार्केट एक रैली करा है, है ना। और यहाँ पे देखोगे उससे पहले भी एक देखो यहाँ पर बनी हुई है, यहाँ पे देखो एक रैली करी, एक इनसाइड कैंडल बनी और उसके बाद में मार्केट इस तरीके से नीचे की तरफ गया। इतना अच्छा तो खैर ये नहीं थी, लेकिन अपन थोड़ा मान सकते हैं समझने के लिए, ठीक है। लेकिन थोड़े मजबूत वाले देखा करो यहाँ पे, और यहाँ पर अपने को अच्छा रिस्क रिवार्ड भी मिल गया था, है ना। बारह चौबीस पॉइंट का अपना टारगेट पूरा हो गया था यहाँ पे, है ना। तो लाइव मार्केट में ये एक ही बनी हुई है, है ना, जिसके अंदर अपना हो सकता है स्टॉप लॉस हो जाए, लेकिन कोई गम नहीं है। उससे पहले अपन ने बहुत अच्छे ट्रेड सही भी किए हैं। और यहाँ पर अपन देखते हैं एक ये वाली देखो, एक ये वाली बनी है ना इनसाइड कैंडल थी, इसको टच करने के बाद में ये भी अपना बिल्कुल सही गया। और इसके बाद में एक ये वाली बनी हुई है अपनी, देखो ये है ना। तो लेकिन मार्केट जब यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे ये ट्रेड अपन बना सकते हैं, है ना। ये इक्यावन हज़ार नौ सौ पचास का लेवल है, जब भी जाएगा तब। अभी तो मार्केट यहीं पे है, है ना। अब अपन गोल्ड के अंदर देख लेते हैं अगर कोई सेटअप बना हुआ है तो। कोई भी कैंडल नहीं है, इसमें भी नहीं है, इस वाली रैली में भी नहीं है, ये थी, ये वाली देखो, ये एक छोटी सी थी और ये भी पूरी हो चुकी है और उसके बाद में नहीं है, कोई भी नहीं है, इसके नीचे भी नहीं है, कम बनती है, लेकिन जो इसका वो दस में से छः सात बार काम करने का तो उतनी बार ये काम भी करेगी। ये अच्छी नहीं है, इसका लो है इसमें, तो ये इनसाइड नहीं है, अपने को इनसाइड वाली कैंडल चाहिए, जो इनसाइड बनती है वो ही चाहिए, एकदम रैली इस तरीके से, रैली फिर बेस फिर रैली इस तरीके से, है ना। इसके अंदर देखो अपना स्टॉप लॉस हो गया, देखो, है ना। तो ऐसा है, दस में से तीन या चार बार स्टॉप लॉस भी होगा, हमेशा हमें टारगेट ही नहीं मिलेगा तो, लेकिन आप देखोगे उससे पहले ये अच्छे तरीके से काम की हुई है, यहाँ से ऊपर जा चुका है, है ना। अब हमारा नेक्स्ट लेवल कौन सा है, ये, यहाँ से हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, यहाँ से इस तरीके से, है ना। जब ये मार्केट यहाँ पे जाएगा तो ये हम डाउन साइड का प्लान कर सकते हैं। अब देखो आप दिमाग लगाओ, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हो गया, अगर अभी यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा ना तो जो हमारे यहाँ पर स्टॉप लॉस हुआ ना उसकी भरपाई ये कर देगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ वन इस टू टू से कम हमें रिस्क रिवार्ड नहीं लेना है, है ना। और अगर इसके अंदर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है, नो डाउट मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूँ, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और आपके भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।